तो दोस्तों आज मिलाया हूँ आपके लिए एक ऐसा पावर टूल जो अपने आप में इतना जादा उपयोगी है कि मेरे हिसाब से तो उसे हर एक के घर में होना चाहिए क्योंकि ये अकेले ही आपकी ड्रिलिंग से रिलेटेट सारी की सारी रिकार्मेंट्स को अकेले ही पूर सकती है ये है ये है ट्रिल मशीन जिसके साथ क्या क्या आता है ये बखा लिए चुका है साइड में कर देते हैं इसको ये ट्रिल बिट्स तो ये आते हैं इसके साथ एक्स्ट्रा प्रशेज ये की चक को ओपिन या ग्लोस करने के लिए दो स्कुरूड्राइवर बिट्स ये वारंटी कार्ड जिसको हम ओनलाइन लॉग इन करके ले सकते हैं ये दो तरह के ड्रिल बिट्स दिये हुए ये हाई स्पीड स्टील ड्रिल बिट्स हैं जो कि मेटल और वोड में वर्क करेंगे ये मैसोनेरी ड्रिल बिट्स हैं जो कि कॉंक्रीट और स्टोन या दीवारों पर यूज करने के लिए ये अमजन का बिल ये हैंडल दीवार में होल जब करेंगे तो इसको पकड़ने के लिए ये ट्रिल बिट की डेप्थ के लिए कितना डेप्थ तक होल करना है उसको एजिस करने के लिए तो ये है हमारी ट्रिल मशीन ये देखिए दोस्तों बहुत अच्छी ट्रिल मशीन है ये ये बटन जो है ये आप देख रहे हैं ये हैमार एक्शन के लिए है इसको आप एड़्जस कर सकते हैं ये रिवर्स फॉर्वर्ड रिवर्स फॉर्वर्ड फॉर्वर्ड फंक्शन है इसमें और हम इसमें इसमें स्पीड भी अड़्जस कर सकते हैं इसके स्विच को दबा करके भी और यहां से इस नॉब को घुमा करके भी यहां माइनस ऐसे घुमाते जाएंगे तो स्पीड कम होत देखी दोस्तों यह हैंडल यहां यूज होता है यहां इसको दबा करके हम इसको दीवार में होल करने के लिए यूज कर सकते हैं जब हैमार एक्षन यूज करते हैं यह स्पृट लेवल दिया हुआ है इसमें जिसे कि हम एकदम सीधा होल करें होरिजॉंटल और इसका यूज होता है इसका यूज यहां ट्रिल बिट से मेजर करने के लिए किरते हैं तो एक बद स्टार्ट करके देख लेजें दोस्तों उसको एक बार इसको प्लग लगा के थोड़ा चेक कर लेते हैं यह देखिए दोस्तों मैं इसको स्टार्ट करता हूँ इसको अभी मैं फॉर्वड बनाँ अभी चेसी में इसका यह सेलेक्टर नॉब यहां करूंगा तो यह एंटिक्लॉप वाइज बनेगी अभी यहां से हम इसकी स्पीड एड़ेस्ट कर सकते हैं कम ज्यादा अभी यह मैक्जिमाम पूरा स्विच को दबाने पर भी यह मैक्जिमाम स्टीड अगर इसको यहां कर देता हूँ तो अगर हम मैं थोड़ा स्विच को दबाऊंगा तो यह धी में घूमेगा और पूरा फुल दबाऊँगा तो यह फुल पुल स्पीड के आजागा जितना जादा दबाँ हो उतना जादा है इसका स्पीड तेज होता जाएगा और कंटिन्यूस वर्क करने के लिए इसको हम यहां दबा सकते हैं देखिए वर्किंग है विए तो देखा दोस्तों आपने इसके function और hammer action तभी काम करता है जब क्सूशर करते हैं इसको प्रेशर देते हैं ततम hammer action वर्क करता है देखिए अभी कोई स्थे़ी नक तो चलिए दोस्तों यहां हमारे पास है दो ड्राय के ड्रिल बिट्स जो एमस पर वर्क करते हैं और मैसोनरी में वर्क करते हैं और हमारे पास स्क्रू टाइट करने के लिए भी बिट्स है जो कि यह मैगनेटिक हैं देखिए यहां स्क्रू भी है हमारे पास चहां मैं इसको स्क्रू टाइट करके इसमें दिखाऊँगा आपको चलिए सबसे पहले इसमें होल करते हैं पहले में इस्कूरू मैगनेट होने के कारण यहीं चिपक रहा है अब देखें यह देखें अ कि अ कि इसक्रूप पूरा टाइट हो चुका है अ कि यह देखी दोस्तों फिर से आपको दिखाता हूं यह शायद इस्टील का है इसलिए इसमें पकड़ने रहा है कि इस्टील के स्क्रूप मैगनेट से नहीं चिपकते हैं कि आप कर देखी दोस्तों कि अब मैं आपको दिखाता हूं इसको लगा कर देखी दोस्तों कि दोस्तों यह स्क्रूप फूल टाइट हो चुका है इससे जादा अगर हम इस पर जोर देंगे तो या तो यह स्क्रूप के हैड को डैमिज करेगा या यह वुड को डैमिज करेगा यानि कि यह लखड़ी जो है भी इससे फट जाएगी तो अगर ज्यादा लेंथ के स्क्रूप हमें टाइट करने हैं तो हमें पहले इसमें होल करना है और फिर इसको इसको टाइट करना है ठीके दोस्तों अब मैं आपको इस मैं इस में होल करके दिखाता हूँ ड्रिल बिट का यूज करके एक मुझें साइज का ड्रिल बिट ले लेते हैं पहले में बोर में होल करके दिखाता हूँ आपको साइड ये चप ठीक से टाइट ने रूहाँ इस असानी से इसने लकड़ी में खोल कर दिया अब हम इस में होल करके देखेंगे इसको में हटा देता हूँ अब आप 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 देखिए दोस्तों अभी तक इसमें होल भी नहीं हुआ है और एटरल बिट यहां से गेश चुका है इसका मतलब यह ट्रिल बिट पतली शीट पर तो वर्क कर सकते हैं और यह लेकिन इतना थिक माइल डिस्टिल पर वर्क नहीं कर सकते हैं अलुमिनियम पर भी कर जाएगा लेकिन इस पर नहीं करेगा यह देखिए तुरंद गिस गया यह कि मैं आपको इसका डेमोस्ट्रेशन एक शीट पर करके दिखाता हूं तो देखी दोस्तों मैंने एक पतली है इसमें मैं देखता हूं यह होल कर पाता है ट्लबिट या नहीं मैंने ट्लबिट भी चेंज कर दिया है कि ज्यादा जोड लगाने से इसका हैमर एक्शन काम कर रहा है कि अग्या है कि अग्या है कि यह इसका है कि यह इसका हैमर स्विच ज्यादा जोड लगाने पर एक्टिव हो जा रहा है तो यह हैमर एक्शन के जैसे वर्क करने लग रही है देखी दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इसको मैंने आ कि दबाया और जब मैं इसके ऊपर थोड़ा प्रेशर देता हूं तो यह हैमर में अपने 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 अंदर जा रहा है आप रहा है आप यह देखी दोस्तों इसका ड्ल पिठी कहतम हो गया यह drill bit सिर्फ wood पर work करने के लिए ही है metal पर यह नहीं चलने वाले अब मैं आपको इसके machinery drill bit एक बार चेकर करके दिखा देता हूँ थोज़ दूशे लिए इसको चेकर करेंगे हम दिवार पर तो देखिए दूस्तों इसने दीवार में होल कर दिया तो इसका मतलब यह है मैसनरी drill bit तो बहुत ही अच्छे हैं बिलकूल अच्छे से बार कर राह यह जिए और दिखाता हूँ कर दोस्तों आपने कॉंक्रीट के लिए एक दम बेस्ट है यह और वोड के लिए भी हाँ अगर डिल बिट आप अपने अच्छे कंपनी के यूज करते हैं तो यह वो भी अच्छे से वर करेंगे इस पर तो मेरे लिए इसके मशीन के लिए है